सो हेलो गाइस, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज के इस वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम हमारा जो isc class 11 का जो कोर्स है बेसिकली हम उसे स्टार्ट करने जा रहे हैं। कल का जो वीडियो था वो बेसिकली एक मेंटरशिप सेशन था कि अगर आपने क्लास 11 में कॉमर्स लिया हुआ है तो क्या आपने ये ठीक डिसीज़न लिया है या फिर नहीं लिया है। फिर अगर आपने ले लिया है तो आगे चल के आपको क्या-क्या पढ़ना होगा, ये जो दो साल का जर्नी होगा, तो इन सब के बारे में कल हमने डिस्कशन जो है वो वहाँ पे किया हुआ था, ठीक है। एंड अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो मैं आपको एक बार रिकमेंड करूँगा कि वो वीडियो अग-, अगर आप देख लेते हैं तो आपके लिए थोड़ा बेनिफिशियल हो सकता है। वैसे उस वीडियो का आपका कोई एग्ज़ाम से कोई लेना देना नहीं है, आपके, आपके कोर्स से कोई लेना देना नहीं है, पर फिर भी अगर उसे आप देखते हैं तो आपको थोड़ा सा जो है, जो है वो हेल्प हो सकता है। लेकिन उसका जो मेन क्रक्स जो उस वीडियो का है वो मैं आपको अभी बता देता हूँ। एंड वो ये है कि आपने अगर क्लास 11 में कॉमर्स लिया हुआ है, so you have taken the best decision which you could ever take. आपने साइंस नहीं लिया, आपने आर्ट्स नहीं लिया, आपने कॉमर्स लिया हुआ है। So this is the best decision. और कुछ ज़्यादा इसके ऊपर में आपको सोचने की ज़रूरत नहीं है कि सर मैंने ले लिया, मैं क्या करूं, मुझे क्या नहीं करना चाहिए। मैं बस यही कहूँगा, ले लिया, बहुत अच्छा डिसीज़न है, आगे बढ़ते रहिए, ठीक है। सो, जैसे कि मैंने आपको कहा था कि आज का जो वीडियो होगा वो एक कोर्स से रिलेटेड वीडियो होगा, जिसमें मैं बेसिकली बात करने वाला हूँ हमारे फर्स्ट चैप्टर के बारे में, जो कि है nature and purposes of businesses. Okay, तो इससे कि पहले मैं मेन चैप्टर पे जाऊं, मैं चाहूँगा कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपका जो सिलेबस है वो आप वहाँ पे जाइए, वहाँ से आप उसको डाउनलोड कर लीजिए। एंड ये ध्यान में रखिएगा कि आपको भी उस सिलेबस के हिसाब से ही पढ़ना है। जैसे जैसे सिलेबस में बोला गया है आपको भी ठीक वैसे ही पढ़ाई करनी है। एंड आपको मैं यही बता देना चाहता हूँ कि आपका जो बुक है जो कि सबसे ज़्यादा यूज़ होता है, जो कि cb गुप्ता का बुक है, तो अगर आप उससे भी पढ़ाई करते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं, या फिर आपका कोई दूसरा भी बुक होगा। लेकिन अगर बात करें मेरी, तो मैं सिर्फ वो जो सिलेबस होगा मैं सिर्फ उसी में पढ़ाऊँगा, अग उससे एक भी चीज़ मैं ज़्यादा इसमें पढ़ाने वाला नहीं हूँ, क्योंकि उसकी ज़रूरत है नहीं। आपका सिलेबस में जितना आपको चाहिए उतना सब कुछ वहाँ पे दिया हुआ है, तो आपको कुछ और एक्स्ट्रा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन आपके बहुत लोगों के बुक्स होंगे जिसमें कुछ एक्स्ट्रा दिया होगा, सो वो एक्स्ट्रा अगर आप चाहें तो पढ़ सकते हैं, लेकिन मैं उसे पढ़ाने वाला हूँ नहीं, क्योंकि उसकी ज़रूरत जो है वो पहली बात आपको नहीं है। जिस चीज़ की ज़रूरत होगी वो आपका सिलेबस है, जो कि यहाँ पे आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वहाँ पे मैंने दे दिया हुआ है। एंड साथ ही साथ मैं आपको ये भी कहना चाहता हूँ कि अगर आप हमारे जो नोट्स हैं बेसिकली अगर आप उन्हें ख़रीदना चाहते हैं तो उसका भी मैंने लिंक जो है, मैंने व्हाट्सएप नंबर जो है अपना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हुआ है। आप उस व्हाट्सएप नंबर पे हमें कांटेक्ट कर सकते हैं एंड वहाँ से आप अपने नोट्स जो हैं वो ले सकते हैं। ठीक है, तो हम सिलेबस के हिसाब से ही पढ़ेंगे एंड हर एक चैप्टर के आगे में उस चैप्टर के रिगार्डिंग जो कुछ भी सिलेबस आपका होगा वो सारा सिलेबस मैं यहाँ पे दे दूंगा। ठीक है, सो जो फर्स्ट चैप्टर है हमारा वो है nature and purposes of business. And और एक बात कि मैं यहाँ पे जो भी चैप्टर का बाइफर्केशन होगा वो सिलेबस के हिसाब से है। आपके बुक में हो सकता है कि 20 चैप्टर्स हों, लेकिन मेरे यहाँ पे अगर आप बाइफर्केशन करने की कोशिश करते हैं तो यहाँ पे 15 चैप्टर्स होंगे। तो उसमें आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बुक में क्या किया जाता है कि जब एक टॉपिक बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाता है तो उसी एक टॉपिक को ब्रेक करके दो चैप्टर्स में बना दिया जाता है। लेकिन मैं यहाँ पे क्या करता हूँ कि सिलेबस के हिसाब से जो चैप्टर है मैं उस चैप्टर को वैसे ही रहने देता हूँ। जैसे ये जो nature and purpose of business है, इसको आप अगर अपने क्लास 11 के सिलेबस में देखेंगे तो आपको ये पता चलेगा कि इसमें ये सब कुछ यहाँ पे दिया हुआ है। लेकिन वहीं अगर मैं बुक की बात करूँ तो यहाँ पे ये जो आपका इतना सा पोर्शन है, ये जो पोर्शन है, ये पोर्शन आपका ए-, एक चैप्टर हो जाता है, फर्स्ट चैप्टर। फिर इसके बाद ये जो नेक्स्ट पोर्शन है ये आपका एक अलग चैप्टर है एंड ये क्या किया गया है कि इसको सेकंड चैप्टर में ही दे दिया गया है। तो आपके बुक में जैसा भी सिलेबस का चैप्टर का बाइफर्केशन हो, लेकिन मेरे यहाँ पे चैप्टर का जो बाइफर्केशन होगा वो सिर्फ सिलेबस के हिसाब से ही होगा। मतलब मैं स्ट्रिक्टली सिलेबस को फॉलो करूँगा, सिलेबस के यहाँ से एक भी कुछ भी कम और कुछ भी ज़्यादा मैं नहीं पढ़ाने वाला हूँ। एंड मैं आपको भी यही रेकमेंड करूँगा कि चाहे आपका जो भी सब्जेक्ट हो, अकाउंट्स हो, इकोनॉमिक्स हो, मैथ्स हो, साइंस हो, जो भी हो, उसमें आप प्लीज़ अपना सिर्फ सिलेबस को ही फॉलो कीजिए, उससे एक्स्ट्रा कुछ भी आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, तो आइए हम सबसे पहले जो अपना फर्स्ट चैप्टर है कॉमर्स का वो स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो ये जो चैप्टर है बेसिकली ये आपके बेसिक्स को लेकर के है। तो बेसिक्स जो है उसको कभी भी हमें डायरेक्टली नहीं समझना चाहिए फ्रॉम the theory. पहले हम उसे नॉर्मली जो है अपने रिटर्न में जो रफ होता है वहाँ पे समझते हैं एंड उसके बाद हम जा कर के थ्योरी में जाएंगे। तो देखिए अब से जो आपका जर्नी स्टार्ट होने वाला है, जो कि ये होगा बिजनेस का जर्नी होगा, business studies का जर्नी होगा, कॉमर्स का जर्नी होगा, तो उसका जो फाउंडेशन होता है, जो कि मेन चीज़ होता है, वो होता है human activities. क्योंकि बिजनेस में हम लोग करते क्या हैं, हम लोग काम करते हैं, we perform activities.
We do the activities. इसीलिए human activities जो होता है वो हमारे business studies का जो है मेन ये चीज़ है। आप किसी भी बोर्ड में जाएं, जब भी आप बिजनेस की पढ़ाई करने के लिए जाएंगे तो उसमें जो आपका मेन एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ रहने वाला है वो रहने वाला है human activities. जो एक्टिविटीज़ इंसान करते हैं, जो एक्टिविटीज़ ह्यूमंस करते हैं, वो आपका पिवट पॉइंट रहने वाला है एंड इसी के इर्द गिर्द आपका सारा जो स्टडीज़ है वो होने वाला है। क्योंकि बिजनेस में बेसिकली किया ही human activities जाता है। We perform the human activities only in the business. Business में हम human activities को ही मेनली परफॉर्म करते हैं, ठीक है। तो human activities is the basis and इसी को आज हम समझने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहली बात कि human activities क्या होता है, तो इसको मैं बेसी आपको ये बढ़ा चढ़ा के नहीं बोलूँगा, इतना समझ के रखिए कि जो भी एक्टिविटीज़, जो भी काम एक ह्यूमन बीइंग करता है उसे human activities कहा जाता है। Whatever work is done by a human being that is known as human activity. अब इसमें बहुत कुछ हो सकता है। आप अगर सुबह में उठने से लेकर रात को सोने तक के बारे में बात करें तो सुबह सुबह जब आप उठते हैं तो क्या करते हैं? सबसे पहले आप मोबाइल चेक करते हैं। ये मत बोलिएगा कि मैं सबसे पहले मुंह साफ करता हूँ, नहीं, मोबाइल ही चेक होता होगा। फिर इसके बाद ब्रश करते होंगे, फिर इसके बाद ब्रेकफास्ट करते होंगे। ब्रेकफास्ट करने के बाद आप हो सकता है कि थोड़ा सा, अगर आप सॉरी आप तो स्कूल ही जाते होंगे तो उसके ब्रेकफास्ट करने के बाद आप स्कूल जा, अगर आप स्कूल जाते हैं तो ब्रेकफास्ट करने के बाद आप नहाते होंगे। सॉरी, मैंने उल्टा बोल दिया, एक बार फिर से लेते हैं इसको। अब जब आप सुबह में उठते हैं तो सबसे पहले आप अपना मोबाइल चेक करते हैं, फिर आप ब्रश करते हैं, फिर ब्रश करने के बाद you take a bath, फिर नहाने के बाद आप ब्रेकफास्ट करते हैं। फिर जब ब्रेकफास्ट हो जाता है तो ब्रेकफास्ट करने के बाद you go to school. फिर स्कूल में अलग अलग एक्टिविटीज़ होती हैं, जैसे यहाँ पे आप सबसे पहले असेंबली होता है, फिर असेंबली के बाद आपका क्लास होता है, फिर क्लास के बाद आपका ब्रेक होता है, फिर आपका छुट्टी होता है ऑफ। फिर इसके बाद जब आप घर पे आते हैं तो घर पे आने के बाद आप गेम्स खेलते होंगे। फिर गेम्स खेलने के बाद शाम का जो ये होता है, मैं क्या बताऊँ, शाम का जो खाना होता है जिसे हम लोग स्नैक्स कह सकते हैं, स्नैक्स होता होगा। फिर इसके बाद आप यहाँ पे फिर आप थोड़ा सा स्टडी करते होंगे, जो शाम का स्टडी होता है। शाम के स्टडी के बाद डिनर एंड डिनर के बाद सो जाना, स्लीप। तो यहाँ पे देखिए सुबह से लेके शाम तक आप अनगिनत, आप आप बहुत तरीके के एक्टिविटीज़ कर रहे हैं। कभी मोबाइल चला रहे हैं, तो कभी ब्रश कर रहे हैं, तो कभी नहा रहे हैं, तो कभी ब्रेकफास्ट कर रहे हैं, कभी स्कूल गए, स्कूल में अलग अलग एक्टिविटीज़ हुए, फिर वहाँ से आए, खेलकूद हुआ, फिर स्नैक्स हुआ, फिर रात का पढ़ाई हुआ, फिर फिर रात का खाना हुआ और फिर सो गए। तो अलग अलग तरीके के एक्टिविटीज़ हैं जो कि आप करते हैं। तो यही एक्टिविटीज़ और कुछ नहीं, यही है human activities. ये तो मैंने आपको एक स्टूडेंट का बताया। यही अगर आप अपने पापा के बारे में बात करें तो पापा क्या करते हैं, सुबह सुबह उठते हैं, वो भी आपकी तरह ब्रश करते हैं, नहाते हैं, फिर उनका भी नाश्ता होता है, फिर ऑफिस जाते हैं, ऑफिस में अलग अलग काम होता है, कभी कोई फाइल मेंटेन करना होता है, फिर उसके बाद कभी कोई मीटिंग होती है, मीटिंग होने के बाद वो भी घर पे आते हैं, वो भी रेस्ट करते हैं, हो सकता है कि घर में आके फिर से नहाते होंगे, फिर वो भी रात का खाना, फिर सो जाते हैं। तो human activities हर एक ह्यूमन बीइंग करता है, कोई भी ऐसा इंसान नहीं होगा इस धरती पे जो भी जो कि कोई भी एक्टिविटी नहीं करता हो। तो जो एक्टिविटीज़, जो भी जो भी काम कोई ह्यूमन बीइंग करता है तो उसे हम लोग human activities बोलते हैं। Whatever activities is done by a human being उसे human activities कहा जाता है। ठीक है, सो यही इसका डेफिनेशन में ही है कि the activities which are performed by human beings, human activities means those activities which are performed by human beings, human activities undertaken to satisfy human wants. तो human activities का मतलब तो समझ में आ गया। अब human activities क्यों किया जाता है, why are human activities done, तो इसका मेन रीजन है ह्यूमन वांट्स। मतलब मुझे कोई चीज़ की ज़रूरत है, मुझे किसी चीज़ की चाह है, I need something, तो उसको सेटिस्फाई करने के लिए, in order to satisfy that, हमें human activities करना होता है। मतलब फॉर एग्जाम्पल आपको, आप सुबह सुबह उठते हैं तो आप सुबह सुबह उठ के फ़ोन क्यों चेक करते हैं? इसलिए चेक करते हैं क्योंकि आपका ज़रूरत है, आपको देखना होता है कि किसने आपको मैसेज भेजा, कहीं स्कूल से कोई नोटिस आया कि नहीं आया। तो हमेशा ह्यूमन बींग्स को जो है वो ज़रूरत होती है किसी ना किसी चीज़ की। Human beings are always in need of one thing और the other, and इसी नीड को सेटिस्फाई करने के लिए, इसी नीड को फुलफिल करने के लिए हम हम जो है human activities करते हैं। जैसे स्कूल क्यों जाते हैं? ताकि नॉलेज हो सके। फिर खाना क्यों खाते हैं? खाना नहीं खाएंगे तो मर जाएंगे। फिर अगर घर पे स्टडी क्यों करते हैं? क्योंकि स्कूल का स्टडी जो है वो एकदम उसी पे टोटली डिपेंडेंट हो पाना पॉसिबल नहीं है, तो तो घर पे भी आके पढ़ाई करना पड़ता है। तो एक ह्यूमन बीइंग का अलग अलग वो अलग अलग नीड्स होता है, अलग अलग एक्टिविटीज़, अलग अलग वांट्स होते हैं, एंड उन एंड उन्हीं वांट्स को फुलफिल करने के लिए हम human activities जो है वो करते हैं। तो अब ये तो समझ में आ गया कि human activities क्या होता है, human activities क्यों किए जाते हैं। लेकिन अब क्वेश्चन आता है कि सर इस ह्यूमन एक्टिविटी का हमारे कॉमर्स के स्टडी से क्या लेना देना है, what is the relation of human activity and commerce. तो सिंपल सा मतलब है कि भाई कॉमर्स में human activities ही होते हैं। हम बिजनेस करते हैं वो ह्यूमन एक्टिविटी है, फिर इसके बाद हम किसी चीज़ को सेल करते हैं वो एक ह्यूमन एक्टिविटी है, हम किसी चीज़ को बाय करते हैं वो एक ह्यूमन एक्टिविटी है।
तो ह्यूमन एक्टिविटी बिजनेस में होता ही है, बिना कोई ह्यूमन एक्टिविटी के बिजनेस हो नहीं सकता है, बिना इंसान के काम किए बिजनेस हो नहीं सकता है। इसीलिए ह्यूमन एक्टिविटी जो है उसको बिजनेस में पढ़ना बहुत ज़रूरी होता है। एंड अब अगर बात करें कि बिजनेस के पर्सपेक्टिव से human activities क्यों पढ़ना ज़रूरी है, तो ये तो हमने हमें समझ में आ गया कि बिना human activities के बिजनेस होता ही नहीं है, इसीलिए बिजनेस एक्टिविटी, इसीलिए human activities को जो है वो पढ़ना बहुत ज़रूरी है। अब अगर बात करें, अब अगर बात किया जाए कॉमर्स या फिर बिजनेस के व्यू पॉइंट से, तो human activities को दो तरीकों में बांटा जाता है। ठीक है, हम जानते हैं बिजनेस किस लिए किया जाता है, पैसों के लिए। It is done for, it is done for money. तो human activities जो है वो पैसों के लिए किया जाता है। तो हम बिजनेस में क्या करते हैं कि जो भी एक्टिविटीज़ कोई ह्यूमन बीइंग करता है उसे दो स्लॉट्स में बांट देते हैं। ए-, एक स्लॉट में वो human activities को रखा जाता है जिसमें पैसे इन्वॉल्व होते हैं। जैसे आप दुकान पे गए, आपने दुकान वाले को पैसे दिए, आप उसने आपको सामान दिया, तो ये भी एक ये, ये भी एक ह्यूमन एक्टिविटी है। तो इस एक्टिविटी को हम कहते हैं इकोनॉमिक एक्टिविटी, मतलब एक ऐसा एक्टिविटी जिसमें, जिसमें मनी इन, इन, इन्वॉल्व होता है, जिसमें मनी का इन्वॉल्वमेंट होता है, उसे हम लोग कहते हैं economic activity. And activity in which money is involve उसे हम लोग कहते हैं इकोनॉमिक एक्टिविटी। ठीक है, मतलब जो भी ह्यूमन एक्टिविटी में पैसों की ज़रूरत होती है, पैसे इसमें इन्वॉल्व हो जाते हैं, तो उसे हम लोग इकोनॉमिक एक्टिविटी कहते हैं। एंड इसके अलावा और एक एक्टिविटी होता है जिसे हम लोग कहते हैं non economic activity, non economic human activity, sorry economic activity या फिर ह्यूमन बोलना जरूरी नहीं है, economic activity and non economic activity. ठीक है, तो इक-, तो फिर नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी कौन से एक्टिविटीज होंगे? ये वो एक्टिविटीज होंगे जहां पे पैसे इन्वॉल्व नहीं होते हैं। जैसे आपने जाकर अपनी मम्मी को कुकिंग में हेल्प की, तो क्या यहाँ पे आप, आपकी मम्मी ने आपको पैसे दिए? नहीं। जो ह्यूमन एक्टिविटी में पैसों का इन्वॉल्वमेंट नहीं होता है उसे हम लोग कहते हैं नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी, एंड जिसमें पैसे इन्वॉल्व होते हैं वो इकोनॉमिक एक्टिविटी कहलाता है। ठीक है, सो यहाँ पे इसका दो टाइप्स होता है। पहला है Economic activities, activities that are undertaken by people with the objective of earning money are known as economic activities. For example, production of goods in a factory, distribution of goods by a wholesaler or retailer. मतलब जो भी एक्टिविटीज पैसे अर्न करने के पर्पस से की जाती है उसे इकोनॉमिक एक्टिविटी कहा जाता है। मतलब मुझे पैसे चाहिए, मुझे पैसे अर्न करने हैं, इसको सोचकर जो human activities की जाती है उसे हम लोग economic activities बोलते हैं। जैसे अगर मैं बात करूँ तो फैक्ट्री में प्रोडक्शन क्यों होता है? ताकि उस चीज़ को बेच करके उससे पैसा अर्न किया जा सके। तो ये जो प्रोडक्शन हो रहा है फैक्ट्री में, this is a economic activity. फिर इसी तरीके से जो होलसेलर होता है या फिर जो रिटेलर होता है, वो लोग क्या करते हैं, वो लोग सामान बेचते हैं। अब सामान क्यों बेचते हैं? इसलिए बेचते हैं ताकि उन्हें ये हो सके, वो पैसा अर्न कर सके, तो वो इकोनॉमिक एक्टिविटी में आ, आ जाता है। अब अगर बात करें non economic activities की, तो ये तो नाम से ही सही समझ में आ रहा है कि जहाँ पे पैसा अर्न करना वो हमारा एम नहीं होता है। जहाँ पे हमारा एम क्या होता है, सोशल वर्क या फिर साइकोलॉजिकल सेटिस्फैक्शन, मतलब नॉन इकोनॉमिक रीजंस के लिए जो किया जाता है, ठीक है। मतलब साइकोलॉजिकल सेटिस्फैक्शन मतलब कि समाज सेवा करने के लिए, किसी की हेल्प करने के लिए, किसी की किसी को मदद करने के लिए, तो इस सब के लिए जो इकोनॉमिक, इस सब के लिए जो एक्टिविटीज़ होते हैं वो non economic activities कहते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मैं अगर बात करूं तो आप कभी अगर मंदिर में जाएं तो मंदिर में जो भंडारा होता है वो भंडारा जो है वो आपको फ्री में खिलाया जाता है, तो वो भी एक ह्यूमन एक्टिविटी है, क्योंकि भंडारा खिलाने का काम कौन कर रहा है, एक ह्यूमन बीइंग कर रहा है। लेकिन क्या वो भंडारा जो आपको खिलाया जा रहा है वो पैसे अर्न करने के लिए है? क्या आपसे पैसे लिए जाते हैं? तो इसका आंसर है नहीं। यहाँ पे आपसे पैसे नहीं लिए जाते हैं, यहाँ पे आपको फ्री में जो है वो खाना दिया जाता है, तो इसलिए इसे हम लोग non economic activities कहते हैं। फिर उसी तरीके से अगर चैरिटी की बात की जाए, बहुत लोग क्या कर, बहुत लोग क्या करते हैं कि जब ठंड आ जाती है तो गरीबों में कंबल बांटते हैं। तो क्या वो कंबल इसलिए बांट रहे हैं ताकि उन्हें पैसे अर्न हो? नहीं, वो लोग अपना साइकोलॉजिकल सेटिस्फैक्शन, मतलब अपने आप को सेटिस्फाई करने के लिए कि मैंने कुछ अच्छा काम किया, दूसरों की मदद करने के लिए वो लोग ये काम करते हैं। तो non economic activities का मतलब होता है वो एक्टिविटीज़ जहाँ पे पैसे अर्न करना जो है वो एम नहीं रहता है, रादर क्या एम रहता है कि लोगों की भलाई करना, साइकोलॉजिकल सेटिस्फैक्शन करना, ठीक है। अब ये तो समझ में आ गया। अब मैं अगर आपको बात अगर मैं आपको बताऊं तो हम यहाँ पे सिर्फ economic activities को लेके ही चलने वाले हैं, non economic activities जो है उससे हमारा कोई भी लेना देना नहीं है। We are not at all concerned with the non economic activities. हमारा जो यहाँ पे मेन है वो है economic activities. क्यों? क्योंकि हम बिजनेस कर रहे हैं एंड बिजनेस करने के लिए इकोनॉमिक एक्टिविटी ही ज़रूरत पड़ता है। तो non economic activities से हमें कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। अब ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसके ऊपर मैं आपको क्वेश्चन पूछा ही जाएगा, एंड वो ये है कि इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ कितने टाइप के होते हैं। मतलब ये जो हम जो हम नॉर्मल लैंग्वेज में बोलते हैं कि भाई इकोनॉमिक एक्टिविटी मतलब बिजनेस, लेकिन ऐसा नहीं होता है। क्या सिर्फ बिजनेस करने से ही हमें पैसे मिलते हैं? क्या ऐ-, ऐसा है कि सिर्फ अगर हम बिजनेस करें तो ही हम पैसे अर्न कर सकते हैं? नहीं। जो हमारे मम्मी पापा जो ऑफिस जाते हैं, क्या वहाँ पे वो लोग कोई बिजनेस करने जाते हैं? नहीं, वो लोग तो वहाँ पे काम करने जाते हैं, वो लोग वहाँ पे एम्प्लॉयमेंट देने जाते हैं। तो क्या उनसे उनको पैसा अर्न, अर्न नहीं हो रहा है? तो पैसा अर्न जो है वो तो हो ही रहा है। तो ये भी एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है, लेकिन इससे हम लोग बिजनेस नहीं कह सकते हैं। तो नॉर्मल लैंग्वेज में तो बस यही समझा जाता है कि इकोनॉमिक एक्टिविटी का मतलब होता है बिजनेस, मतलब बिजनेस क्योंकि पैसा अर्न करने के लिए किया जाता है तो वो एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है। लेकिन सिर्फ बिजनेस जो है वो इकोनॉमिक एक्टिविटी नहीं है। बिजनेस के साथ और भी कई चीज़ें हैं जो कि economic activities में आती हैं। तो सबसे पहला तो बिजनेस है, वो तो हमें समझ में आ गया, जहाँ पे होता क्या है, Business refers to those economic activities which are connected with the production or purchase and sale of goods or supply of services with the main object of earning a profit. To earn income in the form of profit, people engage themselves in business. Example, fishing, mining, farming, manufacturing, wholesales, etc. तो बिजनेस का मतलब क्या होता है? बिजनेस का मतलब होता है एक ऐसा काम जहां पे लोग प्रॉफिट अर्न करने के लिए किसी चीज को या तो कम दाम में बनाकर ज़्यादा दाम में बेचते हैं, या तो किसी चीज़ को कम दाम में खरीद कर ज़्यादा दाम में बेचते हैं। मतलब बिजनेस का मतलब होता है, बिजनेस का मतलब नॉर्मली हम लोग ये समझते हैं कि जो फैक्ट जो फैक्ट्रीज होते हैं वो लोग बिजनेस करते हैं, they do business. कि वो लोग क्या करते हैं कि अगर एक चीज़ को बनाने में, फॉर एग्जांपल मैं अगर यहाँ पे बात करूँ तो एक फ़ोन को बनाने में अगर उन्हें पाँच हज़ार रुपये का खर्चा आता है तो वो लोग इस फ़ोन को मार्केट में आठ हज़ार रुपये में बेच देते हैं। हाँ, ये बिजनेस है, लेकिन बिजनेस का मतलब सिर्फ किसी चीज़ को बनाकर बेचना नहीं होता है। बिजनेस का और एक मतलब होता है जिसमें ये भी आता है कि किसी चीज़ को कम दाम में खरीद कर ज़्यादा दाम में बेचना, उसे भी बिजनेस कहा जाता है। जैसे ये जो पाँच हज़ार का फ़ोन है, ये पाँच हज़ार का फ़ोन को पाँच हज़ार में फ़ोन को बनाकर आठ हज़ार में बेच दिया गया। अब जिसके पास ये फ़ोन आठ हज़ार में जो इसे खरीदेगा वो जाहिर सी बात है आठ हज़ार में तो इसे बेचेगा नहीं, वो क्या करेगा, इसे दस हज़ार में बेचेगा। तो यहाँ पे हो क्या रहा है कि ए, ए, कि एक जगह पे मैन्युफैक्चरिंग हो रहा है, मतलब पाँच हज़ार बनाने में लगा, आठ हज़ार में बेच देंगे। और एक जगह पे क्या हो रहा है कि आठ हज़ार में खरीद रहे हैं एंड दस हज़ार में बेच रहे हैं। तो यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग नहीं हो रहा है, लेकिन ये भी एक बिजनेस है। तो बिजनेस को जो है दो तरीकों से समझा जाता है। एक बिजनेस जो है उसको हम लोग कहते हैं मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस, मतलब जहाँ पे किसी चीज़ को फिजिकली बनाया जाता है। और एक चीज़ होता है जिसे हम लोग कहते हैं, यहाँ पे हम लोग कहते हैं, हम्म, जिसे हम लोग कहते हैं मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस, और एक होता है सेलिंग बिजनेस। यहाँ पे मैं इसको नाम दे देता हूँ, मुझे अभी इसका नाम ठीक से याद नहीं आ रहा है। तो मैन्युफैक्चरिंग में क्या होता है कि चीज़ों को बनाया जाता है, फैक्ट्री में चीज़ों को बनाकर उन्हें बेचा जा रहा है। लेकिन सेलिंग में क्या होता है कि किसी चीज़ को बनाया नहीं जा रहा है, उसे खरीद कर बेसी दाम में बेचा जा रहा है। तो बिजनेस का मतलब होता है कि या तो किसी चीज़ को कम दाम में बनाकर ज़्यादा दाम में बेचेंगे, या तो किसी चीज़ को कम दाम में खरीद कर ज़्यादा दाम में बेचेंगे। ठीक है, मतलब दो चीज़ें यहाँ पे आएंगी, या तो सामान को बनाया जा रहा होगा या तो सामान को खरीद कर बेचा जा रहा होगा। ठीक है, तो बिजनेस समझ में आया कि ये एक ऐसा एक्टिविटी है जहां पे या तो सामान को फिजिकली बनाकर उसे कम दाम में बनाकर ज़्यादा दाम में बेचा जाता है, या तो सामान को हम लोग कम दाम में खरीद कर ज़्यादा दाम में बेचते हैं। इसका एक एग्जाम्पल मैंने आपको दे ही दिया कि एक फ़ोन मैन्युफैक्चरिंग कंपनी अगर पाँच हज़ार में किसी मोबाइल को बनाती है तो वो उसे आठ हज़ार में बेच देती है। एंड वो एंड उसी जगह पे जो कंपनी आठ हज़ार जो, जो आदमी आठ हज़ार में फ़ोन को खरीदता है वो उसे दस हज़ार में मार्केट में बेच देता है। तो ये भी एक बिजनेस है, ये भी एक बिजनेस है। यहाँ पे बनाया जा रहा है एंड यहाँ पे सेल किया जा रहा है। ठीक है, तो ये तो नॉर्मल सा एग्जाम्पल था जो कि हम सबसे ज़्यादा देखते हैं। अब नेक्स्ट जो है वो है प्रोफेशन। अब यहाँ पे देखिए जो डॉक्टर्स होते हैं, डॉक्टर्स क्या करते हैं, डॉक्टर्स क्या किसी चीज़ को बनाते हैं? डॉक्टर जो आपका इलाज करते हैं वो क्या किसी चीज़ को मैन्युफैक्चर कर रहे हैं? क्या वो लोग किसी चीज़ को बना रहे हैं? Are they doing something like this? क्या डॉक्टर्स किसी चीज़ को बना रहे हैं? जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप जाके डॉक्टर के पास आपका ऑपरेशन करवाते हैं तो क्या डॉक्टर वहाँ पे किसी चीज़ को बनाता है? नहीं, डॉक्टर किसी चीज़ को बनाता नहीं है। इन द सेम मैनर अगर आप किसी टीचर के पास जाकर आप पढ़ाई करते हैं तो क्या टीचर वहाँ पे आपका जो नॉलेज है उसको, सॉरी, क्या नॉलेज को वहाँ पे मैन्युफैक्चर किया जा रहा है? नहीं, नॉलेज को वहाँ पे मैन्युफैक्चर नहीं किया जा रहा है, ठीक है। उसी तरीके से आप अगर किसी लॉयर के पास जाकर अपना केस ये करवाते हैं, उससे अगर आप अपना केस लड़वाते हैं तो क्या वो लॉयर यहाँ पे किसी चीज़ को मैन्युफैक्चर कर रहा है? नहीं। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि कोई भी मैन्युफैक्चरिंग नहीं हो रहा है। अगर इसी तरीके से देखा जाए तो ऐ-, ऐसा भी नहीं हो रहा है कि डॉक्टर आपका ऑपरेशन किसी से कम दाम में करवा के आपसे ज़्यादा पैसे ले रहा है, ये भी यहाँ पे नहीं हो रहा है। फिर उसी तरीके से लॉयर भी ऐसा नहीं हो रहा है कि उसने आपसे ज़्यादा पैसे ले लिए और किसी दूसरे से केस को कम पैसों में लड़वा के दे दिया। तो यहाँ पे कुछ भी वैसा हो नहीं रहा है जो कि बिजनेस में होता है कि या तो सामान को बना करके बेचा जाएगा या तो सामान को खरीद करके बेचा जाएगा। लेकिन यहाँ पे जो लॉयर है वो भी इकोनॉमिक एक्टिविटी कर रहे हैं क्योंकि वो भी पैसा अर्न कर रहे हैं, डॉक्टर भी इकोनॉमिक एक्टिविटी कर रहा है क्योंकि वो भी पैसा अर्न कर रहा है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो किसी भी तरीके से कोई भी मतलब कोई भी मैन्युफैक्चरिंग या फिर कोई भी बाइंग एंड सेलिंग नहीं हो रहा है, लेकिन फिर भी यहाँ पे पैसे जो हैं वो अर्न हो रहे हैं। तो, तो इस टाइप के इकोनॉमिक एक्टिविटी को हम लोग कहते हैं प्रोफेशन। तो प्रोफेशन का मतलब क्या होता है? जो डॉक्टर्स करते हैं, जो लॉयर्स करते हैं, जो टीचर्स करते हैं, एक चार्टर्ड अकाउंटेंट, एक चा-, एक कंपनी सेक्रेटरी, ये सब क्या है? ये सब एक प्रोफेशन है। तो प्रोफेशन का मतलब क्या होता है? Profession includes those activities which require special knowledge and skill to be applied by individuals in their occupation. Those engaged in professions are known as professionals. Professionals are generally subject to guidelines or codes of conduct laid down by professional bodies. Example, lawyers are engaged in the legal professions governed by the Bar Council of India, and chartered accountants belonging to, to the accounting profession are subject to the regulations of the Institute of Chartered Accountants of India. तो प्रोफेशन का सिंपल मतलब क्या होता है? वो एक ऐसा इकोनॉमिक एक्टिविटी होता है जिसको करने के लिए आपको स्पेशल नॉलेज की ज़रूरत है, एंड वो स्पेशल नॉलेज का जब एप्लीकेशन होता है तो ही वो इकोनॉमिक एक्टिविटी जो है वो हो सकता है। जैसे आपको अगर डॉक्टर का नॉलेज नहीं है तो आप डॉक्टर का काम भी नहीं कर सकते हैं। आपको अगर चार्टर्ड अकाउंटेंट का नॉलेज नहीं है तो आप चार्टर्ड अकाउंटेंट का भी काम जो है वो नहीं कर सकते हैं। तो प्रोफेशन का मतलब होता है एक ऐसा इकोनॉमिक एक्टिविटी जहां पे स्पेशल नॉलेज, स्पेशल स्किल्स चाहिए होता है पैसा अर्न करने के लिए।
ठीक है, जैसे जैसे टीचर हो गया, अब टीचर कोई भी ऐसे नहीं बन सकता, टीचर बनने के लिए उसे अच्छा खासा पढ़ाई करना पड़ता है, तो टीचर एक प्रोफेशन है। लॉयर कोई भी नहीं बन सकता है, लॉयर्स के लॉयर बनने के लिए आपको L L B, L L M ये, ये सब करना पड़ता है। ठीक इसी तरीके से चार्टेड अकाउंटेंट भी कोई नहीं बन सकता है, चार्टेड अकाउंटेंट के लिए आपको चार्टेड सीए का पढ़ाई करना होता है। तो आपको सबसे पहले एक स्पेशलाइज्ड नॉलेज लेना होगा एंड आपको स्किल्स चाहिए। तो ये दोनों मिलके जब किसी चीज़ में पैसे अर्न करवाते हैं तो उसे हम लोग कहते हैं प्रोफेशन। ठीक है, तो प्रोफेशन समझ में आया कि ऐसा एक्टिविटी जहां पे स्पेशल नॉलेज एंड स्किल्स की ज़रूरत होती है पैसे अर्न करने के लिए, उसे हम लोग प्रोफेशन कहते हैं। अब प्रोफेशन में जो लोग काम करते हैं उसे हम लोग प्रोफेशनल कहते हैं। जैसे आप जो लॉयर होता है वो उसको हम लोग एक प्रोफेशनल कहते हैं। चार्टेड अकाउंटेंट को एक प्रोफेशनल कहा जाता है। कंपनी सेक्रेटरी भी एक प्रोफेशनल है, डॉक्टर एक प्रोफेशनल है। तो जो लोग प्रोफेशन का काम करते हैं उन्हें हम प्रोफेशनल्स कहते हैं। एंड ये जितने भी प्रोफेशनल्स होते हैं इनके ऊपर में एक पर्टिकुलर रूल आप कह सकते हैं जो कि इनके ऊपर में एप्लीकेबल होता है। जैसे मैं अगर बात करूं तो जो लॉयर्स होते हैं, लॉयर्स को बार काउंसिल ऑफ इंडिया, मतलब ये एक ऑर्गेनाइजेशन है, इसका बात मानना होता है। फिर अगर चार्टेड अकाउंटेंट के बारे में बात करें तो उनका भी एक रेगुलेटिंग बॉडी होता है आईसीएआई, तो इनका बात उन्हें मानना होता है। तो प्रोफेशनल का मतलब होता है एक ऐसा इकोनॉमिक एक्टिविटी जहां पे नॉलेज चाहिए, जो लोग प्रोफेशनल, जो लोग प्रोफेशन करते हैं उन्हें हम लोग प्रोफेशनल कहते हैं। एंड इसी के साथ साथ इनके ऊपर में एक ये होता है, आ, मतलब एक रूल है जो कि इनके ऊपर में हमेशा अप्लाई होता है। ठीक इसी तरीके से मैं अगर एम्प्लॉयमेंट के बारे में बात करूं तो एम्प्लॉयमेंट क्या होता है। अब एम्प्लॉयमेंट का मतलब होता है कि जब आप अपना नॉलेज किसी दूसरे के लिए, किसी दूसरे के काम को करने के लिए लगाते हैं एंड वो आपको बदले में पैसा देता है, तो उसे हम लोग एम्प्लॉयमेंट कहते हैं। मतलब एक ऐसा इकोनॉमिक एक्टिविटी जहां पे एक आदमी अपना नॉलेज एंड स्किल्स किसी दूसरे आदमी के काम को करने के लिए लगाता है एंड उसके बदले में उसे पैसे मिलते हैं, तो उसे हम लोग एम्प्लॉयमेंट कहते हैं। तो getting remunerated in return for the work done for others refers to an employee. Employment होगा यहाँ पे। Employees are the people who are employed by others. Thus people who work in factories, offices of और banks, insurance companies और government departments etcetera at various posts are the employees of this organisation. Simply का यहाँ पे सिंपल मतलब होता है कि आपका जो नॉलेज है वो जब आप किसी दूसरे के काम को करने के लिए अप्लाई करते हैं एंड उसके बदले में आपको पैसा मिला, आपको पैसा मिलता है, तो उसे हम लोग एम्प्लॉयमेंट कहते हैं। जैसे ये जो सबसे ज़्यादा देखा जाता है, जैसे हमारे मम्मी पापा जाके ऑफिस में काम कर रहे हैं, वो तो वो लोग क्या करते हैं, वो लोग क्या अपना काम कर रहे हैं? नहीं, they are not doing their work. वो लोग आपके जो ऑफिस का मालिक होगा उसका काम कर रहे हैं, लेकिन वो काम करने के लिए उन्हें पैसा मिलता है, तो एम्प्लॉयमेंट इसे कहा जाता है। अब प्रोफेशन एंड एम्प्लॉयमेंट में एक, एक काफ़ी अच्छा रिलेशन है, वो ये है कि प्रोफेशन का मतलब होता है जब कोई भी आदमी जो भी नॉलेज उसके पास है वो नॉलेज को वो अपने काम में लगा रहा है। जैसे डॉक्टर जो होते हैं, डॉक्टर्स क्या करते हैं, डॉक्टर्स जो भी उनके पास नॉलेज होता है वो सारा नॉलेज वो अपने चेम्बर में यूज़ करते हैं, तो उससे हम लोग प्रोफेशन कहते हैं। लेकिन हमने तो ये भी देखा है कि बहुत डॉक्टर्स क्या करते हैं कि अपना भी अप, अपना भी जो चेम्बर होता है वो भी उनका रहता है, इसी के साथ साथ वो लोग किसी दूसरे हॉस्पिटल में भी काम करते हैं। तो एक जगह पे अगर हम लोग देखें तो वो लोग अपना नॉलेज जो है वो अपने लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, तो वो एक प्रोफेशन है। लेकिन जब वो लोग यही नॉलेज को किसी दूसरे के काम को करने के लिए अप्लाई करते हैं तो ये एम्प्लॉयमेंट हो जाता है। तो प्रोफेशन एंड एम्प्लॉयमेंट जो है वो काफ़ी रिलेटेड है कि जब प्रोफेशन जो है वो किसी दूसरे के काम को करने के लिए किया जाता है तो वो एम्प्लॉयमेंट बन जाता है। ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल एक, एक चार्टर्ड अकाउंटेंट है, वो हो सकता है कि वो उसका एक ऑफिस होगा, मतलब खुद का ऑफिस होगा जहाँ पे वो खुद अपने लिए काम करता है, तो वो एक प्रोफेशन हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जो भी वो स्किल्स है वो सारा वो अपने लिए ये कर रहा है, वो अपने काम में उसको अप्लाई कर रहा है, तो वो एक प्रोफेशन है। लेकिन अगर बात करें एम्प्लॉयमेंट की, तो जब वही चार्टर्ड अकाउंटेंट किसी दूसरे कंपनी के लिए काम करता है, जैसे बहुत कंपनी के चार्टर्ड अकाउंटेंट होते हैं, तो जब वो किसी दूसरे कंपनी के लिए काम कर रहा होता है तो उस टाइम पे वो एम्प्लॉयमेंट बन जाता है। ठीक है, ओके। सो ये था बिजनेस, मतलब जहाँ पे हम या तो कम दाम में सामान को बनाकर ज़्यादा दाम में बेचते हैं, या तो कम दाम में सामान को खरीद कर ज़्यादा दाम में बेचते हैं। फिर होता है प्रोफेशन कि हमारे पास अच्छा खासा नॉलेज है एंड उस नॉलेज को हम लोग यूज़ कर रहे हैं अपना काम करने के लिए, उसे प्रोफेशन कहा जाता है। नेक्स्ट होता है एम्प्लॉयमेंट। एम्प्लॉयमेंट का मतलब जब अपने पास जो नॉलेज है वो किसी दूसरे के काम को करने के लिए इस्तेमाल करते हैं तो उसे हम लोग एम्प्लॉयमेंट कहते हैं। ठीक है, अब आता है बिजनेस, प्रोफेशन एंड एम्प्लॉयमेंट में क्या-क्या डिफरेंस है। तो मेन डिफरेंस तो समझ में आ ही गया, लेकिन फिर भी एक बार देख लेते हैं। तो देखिए बिजनेस जो है, बिजनेस में commence with the decision of the entrepreneur, and profession का क्या है, the profession may commence on completion of a degree course by getting a certificate of practice and employment commences on joining duty by entering into service agreement. तो सबसे पहले अगर हम लोग बात करें तो बिजनेस कब स्टार्ट होता है, प्रोफेशन कब स्टार्ट होता है, एम्प्लॉयमेंट कब स्टार्ट होता है, तो इसके बारे में अगर बात किया जाए तो जो तो जो बिजनेस तो जो बिजनेस है वो तभी स्टार्ट हो जाता है जब एंटरप्रेन्योर, मतलब जो कि बिजनेसमैन है, वो जब अपना मन के हिसाब से बिजनेस को स्टार्ट करना चाहेगा तो बिजनेस उसी टाइम पे स्टार्ट हो जाता है। Whenever the business man wants to start his business, the business commences at that moment only. ठीक है, बिजनेस उसी टाइम पे स्टार्ट हो जाता है। लेकिन अगर प्रोफेशन की बात करें तो प्रोफेशन जो है वो आपका तब स्टार्ट होगा जब आपने वो कोर्स जो है वो कर लिया होगा, क्योंकि हम जानते हैं कि प्रोफेशन करने के लिए आपको एक पर्टिकुलर नॉलेज चाहिए एंड वो नॉलेज आपको एक कोर्स करने के बाद ही आता है। जैसे आपको अपना डॉक्टर का प्रोफेशन स्टार्ट करने के लिए आपको एमबीबीएस जो है वो करना होता है। ठीक इसी तरीके से आपको अगर लॉयर बनना है तो आपको मिनिमम एलएलबी जो है वो करना होता है। तो जब भी आप अपना डिग्री कोर्स कर लेते हैं तो उसी टाइम पे प्रोफेशन जो है वो स्टार्ट हो जाता है। इसी के साथ साथ आपको एक सर्टिफिकेट भी दिया जाता है। जैसे अगर मैंने मैंने एलएलबी पास कर लिया, लेकिन सिर्फ एलएलबी पास कर लेने से मैं लॉयर नहीं बन जाता हूँ। एलएलबी पास करते करने के बाद मुझे एक सर्टिफिकेट चाहिए होता है जो कि मुझे इंडियन गवर्नमेंट देती है, एंड उसके बाद मैं अपना जो लॉयर का काम है वो कर सकता हूँ। ठीक है, तो प्रोफेशन को स्टार्ट करने के लिए आपको सबसे पहले जो भी जो भी डिग्री कोर्स है वो डिग्री कोर्स आपको कंप्लीट करना होता है, एंड इसी के साथ साथ आपको एक सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस, मतलब आप ये काम कर सकते हैं, इसका सर्टिफिकेशन जो है वो आपको चाहिए होता है। फिर इसके बाद बात करें एम्प्लॉयमेंट, तो अब एम्प्लॉयमेंट को करने के लिए जब आप जिसके पास नौकरी कर रहे हैं उसके साथ जब आपका एग्रीमेंट हो जाता है, मतलब जो कि बेसिकली एक ज्वाइनिंग लेटर होता है, तो ज्वाइनिंग लेटर जब आपको मिल जाता है तो आपका एम्प्लॉयमेंट स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, फिर है क्वालिफिकेशन। तो देखिए बिजनेस करने के लिए आपको कोई भी क्वालिफिकेशन की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ऐसा कोई रूल नहीं बनाया गया है। यहाँ तक कि अनपढ़ गंवार लोग भी बिजनेस कर सकते हैं, ठीक है। बिजनेस करने के लिए हमें कोई भी क्वालिफिकेशन की ज़रूरत नहीं है, लेकिन प्रोफेशन के लिए तो क्वालिफिकेशन की ज़रूरत है ही। जैसे अगर आपको सीए का काम करना है तो आपको सीए होना होगा, डॉक्टर का काम करने के लिए आपको डॉक्टर होना होगा, लॉयर का काम करने के लिए आपको लॉयर होना होगा, ठीक है। तो प्रोफेशन में बहुत ज़्यादा ज़रूरत होता है क्वालिफिकेशन की। एंड अगर एम्प्लॉयमेंट की बात करें तो एम्प्लॉयमेंट में ये डिपेंड करता है, ठीक है। अब जैसे मैं अगर बात करूं तो आप कहीं पर रोड बन रहा है, अब अगर कोई रोड बनने में लेबर का काम कर रहा है तो उसके लिए तो कोई क्वालिफिकेशन की ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है। उसके लिए आपको ये नहीं बोलेगा कि क्लास टेन का सर्टिफिकेट लाओ, ट्वेल्व का सर्टिफिकेट लाओ, ये सब नहीं मांगा जाएगा। लेकिन बहुत जगह होता है, जैसे अगर आप किसी कंपनी में डॉक्टर, आप किसी हॉस्पिटल में जाके डॉक्टर का काम कर रहे हैं तो वहाँ पे तो फिर आपको वहाँ पे मांगा जाएगा कि हमें एक ऐसा डॉक्टर चाहिए जो कि एमबीबीएस डॉक्टर हो। तो एम्प्लॉयमेंट के केस में जो भी क्वालिफिकेशन है वो टोटली डिपेंड करता है उस आदमी के ऊपर जो कि आपको नौकरी दे रहा है, ठीक है। अब अगर बात करें इन्वेस्टमेंट की, तो भाई आपको अगर बिजनेस स्टार्ट करना है तो आपको इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत तो है ही। बिजनेस करने के लिए बिना पैसे, बिना इन्वेस्टमेंट के तो वो हो नहीं सकता है। लेकिन अगर मैं इसकी बात इसके बारे में बात करूं प्रोफेशन के बारे में, तो प्रोफेशन में भी इन्वेस्टमेंट चाहिए होता है, लेकिन ये उतना ज़्यादा नहीं चाहिए होता है। मतलब बिजनेस के मुकाबले उतना ज़्यादा नहीं चाहिए होता। जैसे अगर आप लॉयर बनना चाहते हैं तो लॉयर बनने के लिए जो भी आपका कॉलेज का फीस, कोचिंग का फीस, ये सब आपको देना होता है, लेकिन ये उतना ज़्यादा नहीं होता है। लेकिन अगर मैं बात करूँ एम्प्लॉयमेंट की, तो एम्प्लॉयमेंट में कोई खास वैसा इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ती है। जैसे मैं अगर किसी के यहाँ पे नौकरी कर रहा हूँ तो उसके लिए मुझे कोई पैसा इन्वेस्टमेंट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। हाँ, अब आप यहाँ पे बोल सकते हैं कि सर मैंने मैंने एमबीए किया, मैं एमबीए करने के बाद वहाँ पे किसी दूसरे के लिए काम कर रहा हूँ, तो यहाँ पे तो मैंने एमबीए के ऊपर में जो पढ़ाई के ऊपर में जो खर्चा किया, क्या वो मेरा इन्वेस्टमेंट नहीं है? तो वो इन्वेस्टमेंट है, लेकिन क्या आपने अगर आपने ये सोच के किया था कि भाई मैं एमबीए करने के बाद इसी कंपनी में काम करूंगा, तो हम उसे बोल सकते हैं कि आपने एक इन्वेस्टमेंट किया था। लेकिन जनरली आप आप उसे इन्वेस्टमेंट नहीं कह सकते, क्योंकि जब आप एमबीए कर रहे थे तो आपको भी नहीं पता था कि आपका किस कंपनी में जॉब होने वाला है, ठीक है। तो आप देखिए, आप जब इन्वेस्टमेंट करेंगे तो आपको सोच के ही ना करेंगे। अब अब आपको पता ही नहीं है कि आपका ये जो इन्वेस्टमेंट है इससे क्या मतलब, मैं यहाँ पे क्या कहना चाहता हूँ कि जब भी आप इन्वेस्टमेंट करेंगे तो आपको ये तो कम से कम पता ही होगा कि ये जो इन्वेस्टमेंट है ये मैं किस चीज़ के ऊपर में कर रहा हूँ, ठीक है। तो आपने जो पैसा है वो एम एमबीए करने में लगाया हुआ था, लेकिन क्या आपने ये सोच के लगाया था क्या कि ये एमबीए करने के बाद मुझे ये कंपनी में एमबीए का काम चाहिए, इसलिए मैं यहाँ पे पढ़ाई कर रहा हूँ? तो जनरली ऐसा नहीं होता, इसलिए एम्प्लॉयमेंट के केस में कैपिटल की ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है। फिर अगर रिस्क की बात करें तो बिजनेस में तो रिस्क तो होगा ही, बिना रिस्क के बिजनेस होता नहीं है, लेकिन प्रोफेशन में जो रिस्क है वो बहुत कम रहता है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आप वहाँ पे रिस्क नहीं है, जैसे वहाँ पे भी बहुत टाइम पे होता है कि आपका जो लाइसेंस है वो सस्पेंड हो जाता है। जैसे जो डॉक्टर्स होते हैं उनको मना कर दिया जाता है कि आप छः महीने तक काम नहीं कर सकते हैं, तो वहाँ पे जो रिस्क है वो रहता है। लेकिन अगर एम्प्लॉयमेंट के बारे में बात करें तो एम्प्लॉयमेंट में कोई रिस्क नहीं है, जब तक वो आदमी है तब तक आप वहाँ पे नौकरी करते रहेंगे। एंड अगर यहाँ पे आप बोले कि सर अगर वो नौकरी से निकाल दिया तो वो कोई तो वो कोई रिस्क नहीं है। रिस्क का मतलब जो कि ये हो जिससे आपको नुकसान हो सकता है, जो कि आप जानते थे कि ऐसा हो सकता है, अब आपको निकाल देंगे ये बात आप पहले से थोड़ी जानते थे, तो इसलिए इसको हम लोग रिस्क नहीं बोल सकते हैं, ठीक है। फिर है ट्रांसफर ऑफ इंटरेस्ट, मतलब मेरा जो बिजनेस है, मैं जो काम कर रहा हूं, क्या ये किसी दूसरे को ट्रांसफर किया जा सकता है? मतलब मैं जो काम कर रहा हूं क्या ये किसी दूसरे को दिया जा सकता है? तो अगर मैं बिजनेस के बारे में बात करूं तो हाँ, ये तो पॉसिबल है ही। जो भी बिजनेस मैन होता है वो क्या करता है, वो अपने बेटे को या फिर जो भी आदमी को उसे बिजनेस ट्रांसफ़र करना होता है वो उस आदमी को वो बिजनेस दे देता है। लेकिन अगर मैं प्रोफेशन के बारे में बात करूं तो ये तो पॉसिबल है नहीं, ठीक है। आप एक लॉयर हैं तो आप ऐसा तो कर नहीं सकते हैं ना कि लॉयर जो है वो किसी दूसरे को दे दे, मतलब आप अपना सारा नॉलेज जो है वो किसी दूसरे को दे दे, ऐसा तो नहीं होता। मेरे पापा लॉयर थे, इसका मतलब मैं भी जाके कोर्ट में प्रैक्टिस कर सकता हूँ क्योंकि उन्होंने मुझे परमिशन दे दिया, ऐसा नहीं होता है। आप जो प्रोफेशन है वो ट्रांसफ़र नहीं हो सकता है, ठीक है। एंड अगर एम्प्लॉयमेंट के बारे में बात किया जाए तो एम्प्लॉयमेंट में भी ट्रांसफ़र नहीं हो सकता है। मैं नौकरी कर रहा हूँ तो अगर मैं किसी दूसरे को नौकरी पे दे देता हूँ, मतलब मैं अपनी जगह पे किसी दूसरे को भेज देता हूँ, तो हम उसे ट्रांसफ़र नहीं कहेंगे। ट्रांसफ़र का मतलब कि मेरा जो कुछ भी है वो मैं किसी दूसरे को दे दे रहा हूँ। तो जब मैं एम्प्लॉयमेंट में मेरा सब कुछ किसी दूसरे को दे दूंगा तो फिर वो एम्प्लॉयमेंट रह थोड़ी जाएगा। तो इसीलिए एम्प्लॉयमेंट में मैं अपना इंटरेस्ट जो है वो किसी दूसरे को नहीं ट्रांसफ़र कर सकता हूँ। I can not transfer my interest to anybody else, ठीक है, ओके। फिर अब यहाँ पे जो मेन ऑब्जेक्टिव के बारे में बात किया जाए तो ऑल्दो यहाँ पे क्योंकि ये सारे economic activities हैं तो जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो तो पैसा अर्न करना ही रहता है, लेकिन इसके साथ साथ और भी चीज़ें हैं। तो बिजनेस में तो मेन तो है ही to earn a profit, profit earn करने के लिए ही बिजनेस किया जाता है। अगर प्रोफेशन की बात करें तो पैसा अर्न करना वहाँ पर रहता है, लेकिन उससे भी ज़्यादा रहता है टू प्रोवाइड सर्विस। मैं एक लॉयर हूँ तो मैं लीगल सर्विस देने के लिए काम करूँगा, ठीक है। फिर अगर एम्प्लॉयमेंट के बारे में बात करें तो एम्प्लॉयमेंट का जो मेन ऑब्जेक्टिव होता है कि मैं अच्छे से अच्छे तरीके से काम करके अपने मालिक को दे दूं और वहां से मुझे इनकम हो सके। तो प्रॉफिट जो है वो बिजनेस का ऑब्जेक्टिव है, सर्विस देना प्रोफेशन का, एंड, एंड इनकम जनरेट करवाना ये एम्प्लॉयमेंट का, ठीक है। फिर अगर बात करें code of conduct, code of conduct का मतलब होता है रूल कि किस हिसाब से काम होगा। तो बिजनेस के ऊपर में कोई ऐसा रूल है नहीं कि बिजनेस को ऐसे काम करना होगा वैसे काम करना होगा। आपका बिजनेस है, आप जैसे अपने मन से चला सकते हैं, ठीक है। लेकिन प्रोफेशन के केस में ये बहुत ज़्यादा होता है। प्रोफेशन के केस में आप जहाँ पे मतलब आपका जो प्रोफेशन है उस प्रोफेशन का एक पर्टिकुलर रूल होता है एंड वो रूल आपको फॉलो करना होता है। जैसे डॉक्टर्स के ऊपर में ऑल इंडिया मेडिकल एसोसिएशन का जो रूल्स एंड रेगुलेशंस है वो अप्लाई होता है। फिर अगर लॉयर्स के ऊपर में बात किया जाए तो बार काउंसिल ऑफ इंडिया जो कि लॉयर्स का बेसिकली एक ऑर्गेनाइजेशन है उसका वहाँ पे रूल्स अप्लाई होता है। सीएस के ऊपर में ICSI, Indian, Indian Institutes of Company Secretary of India, उसका रूल अप्लाई होता है। सीए के ऊपर में आईसीएआई का रूल अप्लाई होता है। तो हर एक प्रोफेशन के ऊपर में उस प्रोफेशन का जो स्टैट्यूटरी बॉडी है, उस प्रोफेशन का जो मेन बॉडी है, उसका रेगुलेशन जो है वो अप्लाई होता है। लेकिन अगर एम्प्लॉयमेंट के बारे में बात किया जाए तो एम्प्लॉयमेंट के ऊपर में जो भी रेगुलेशन है वो आपका जो कॉन्ट्रैक्ट में लिखा रहेगा वो वाला अप्लाई होगा। मतलब जिसके यहाँ आप नौकरी कर रहे हैं उसका जैसा रूल्स एंड रेगुलेशंस होगा वो आपके ऊपर में अप्लाई होगा, ठीक है। अब अगर बात करें तो कैसा काम यहाँ पे होता है, तो बिजनेस में जैसे कि मैंने आपको बता ही दिया कि दो तरीके के काम होते हैं। एक होता है मैन्युफैक्चर, मतलब मैं फिजिकली सामान को बना रहा हूँ एंड उस सामान को बेच रहा हूँ, एंड और एक होता है सेल, बाइंग एंड सेलिंग, मतलब मैं कम दाम में खरीद के ज़्यादा दाम में बेच रहा हूँ। तो दो चीज़ें हो सकती है, कम दाम में बनाकर ज़्यादा दाम में बेचना या तो कम दाम में खरीद कर ज़्यादा दाम में बेचना, ठीक है। एंड अगर इसके बारे में बात करें तो प्रोफेशन के बारे में तो एक पर्सनलाइज्ड सर्विस, मतलब सर्विस जो है वो पर्सनली दिया जाता है। अब एक लॉयर जो है वो आपको पर्सनली सर्विस देगा, ऐसा नहीं होगा कि लॉयर जो है वो आपको पब्लिक के सामने सामने आपको सर्विस देगा, ऐसा नहीं होता है। पर्सनल सर्विस जो है वो प्रोफेशन के केस में दिया जाता है, ठीक है, मतलब ऐसा काम वहाँ पे होता है। एंड अगर एम्प्लॉयमेंट के बारे में बात करें तो जो काम आपको आपके एम्प्लॉयर ने, मतलब जो कि आपको नौकरी दे रहा है, वो जैसे आपको बोलता है आपको उस तरीके से जो काम है वो करना होता है, ठीक है। तो ये था हमारा फर्स्ट लेक्चर जहाँ पे हमने बेसिकली देखा कि human activities क्या होते हैं, human activities कितने टाइप के होते हैं। उसमें से दो हमने देखा, एक है इकोनॉमिक मतलब जिसमें पैसे इन्वॉल्व हो, एक नॉन इकोनॉमिक जिस जिसमें पैसे इन्वॉल्व नहीं होते हैं। अब नॉन इकोनॉमिक से हमारा कोई लेना देना नहीं है क्योंकि हम यहाँ पे बिजनेस की पढ़ाई कर रहे हैं, तो हमें यहाँ पे सिर्फ इकोनॉमिक को ही देखना है। इकोनॉमिक में आता है business, profession and employment. Business का मतलब एक ऐसा इकोनॉमिक एक्टिविटी जहाँ पे या तो सामान को कम दाम में खरीद कर ज़्यादा दाम में बेचा जाता होगा, या तो कम दाम में या तो कम दाम में बनाकर ज़्यादा दाम में बेचा जाता होगा। एंड प्रोफेशन के बारे में बात करें तो एक स्पेशलाइज्ड नॉलेज और स्किल्स लेकर जो काम किया जाता है उसे प्रोफेशन कहते हैं। एंड एम्प्लॉयमेंट का मतलब कि जब एक आदमी अपना नॉलेज किसी दूसरे के काम को करने के लिए अप्लाई करता है तो उसे हम लोग एम्प्लॉयमेंट कहते हैं। एंड ये उसका सारा डिफरेंसेस है, ठीक है। सो आज का लेक्चर यहीं पे है, मिलते हैं एक अगले लेक्चर में।